हेलो व्यूवर्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम एक बॉलीवुड के ऐसी लेजेंडरी फिल्म का रिव्यू करने वाले हैं जिसने Salman Khan की करियर को एक ऐसी ऊंचाई पे पहुंचा दिया जहां से Salman Khan ने कभी मुड़कर पीछे नहीं देखा। तो हम बात कर रहे हैं 2003 में आई Salman Khan की फिल्म tere Naam. वैसे तो Salman Khan की tere Naam फिल्म विक्रम की फिल्म सेतु का एक ऑफिशियल रीमेक था, बट tere Naam उनको चुनिंदा फिल्मों में शामिल है जिन्हें रीमेक से बेहतरीन बनाया गया है। मैं यहाँ ये बिल्कुल नहीं कह रहा कि विक्रम की सेतु फिल्म ज्यादा अच्छी नहीं थी या उसे अच्छा नहीं बनाया गया था, पर जो tere Naam फिल्म का कैरेक्टर है Radhe, ये कहीं ना कहीं Salman Khan की ओरिजिनल कैरेक्टर से मेल खाता है। और यही वो कारण है जब हम Salman Khan को tere Naam फिल्म में देखते हैं तो ऐसा लगता है कि Salman Khan ने क्या एक्टिंग की है इस फिल्म में। तो tere Naam एक रियल लाइफ इंसिडेंट पे बेस्ड फिल्म थी, जो इस फिल्म के ऑफिशियली राइटर है बाला, यह उन्हीं के किसी फ्रेंड की एक रियल कहानी है। तो सबसे पहले ये फिल्म जो बनी थी ये तमिल लैंग्वेज में बनी थी सेतु नाम से। इसके बाद इसके तीन रीमेक किए गए। इसका कन्नड़ा में रीमेक किया गया हुच्चचा नाम से, तेलुगु में रीमेक किया गया सेशु नाम से, एंड हिंदी में रीमेक किया गया tere Naam नाम से। और ये फिल्म जिस भी लैंग्वेज में बनाई गई है तीनों ही लैंग्वेज में काफी सुपरहिट साबित हुई। ये उस समय की सबसे ज्यादा एडवांस बुकिंग वाली फिल्म साबित हुई थी, जिसकी रिलीज होने के पहले ही काफी अच्छी एडवांस बुकिंग हो चुकी थी। और इसके एडवांस बुकिंग से ही मेकर्स वो Salman Khan को समझ गया था कि ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक तहलका मचाने के लिए तैयार है। tere Naam के पहले Salman Khan का करियर काफी असमंजस में चल रहा था। उनकी हर फिल्म पिट चुकी थी tere Naam के पहले। हम साथ साथ है के बाद Salman Khan की ये सबसे बेस्ट फिल्म थी जिसके एडवांस बुकिंग व कलेक्शन काफी अच्छा हुआ था। Salman Khan का अभी तक का ये सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस माना जाता है और उन्हें इस Radhe के रोल के लिए कई अवार्डों के लिए नॉमिनेट भी किया गया था। वैसे देखा जाए तो Radhe के रोल के लिए Salman Khan first choice नहीं थे। Salman Khan से पहले मेकर्स ने संजय कपूर व अजय देवगन को अप्रोच किया था इस रोल के लिए। अजय देवगन व संजय कपूर ने इस रोल को करने से मना कर दिया था। Salman Khan को इस फिल्म में गंजा दिखाना था और उसके पहले से ही Salman Khan को हेयर का प्रॉब्लम चल रहा था, तो इसी कारण Salman Khan ने इस फिल्म के लिए अपना पूरा हेड शेव कर लिया था और इसी के बाद उन्होंने अपना हेयर ट्रांसप्लांट भी करवाया। आज तक बॉलीवुड व इंडिया में जितनी भी फिल्में बनी हैं, किसी भी फिल्मों का हेयर स्टाइल इतना फेमस नहीं हुआ होगा जितना Salman Khan का उस समय ये हेयर स्टाइल फेमस हुआ था। हमारे स्कूल में तो साफ तौर पर मना कर दिया गया था कि कोई भी बच्चा अगर ये हेयर स्टाइल बना के आया या इससे मिलता जुलता भी बना के आया तो उसके तुरंत ही स्कूल में बाल काट दिए जाएंगे। और ऐसे कई बच्चों के बाल भी काट दिए गए जिन्होंने Salman Khan की तरह बाल बनाने की कोशिश की थी। तो इस फिल्म को डायरेक्ट किया था सतीश कौशिक ने, जिन्होंने इसके पहले तमाम घटिया घटिया फिल्में बना चुके हैं। सतीश कौशिक की वजह से आज तक डायरेक्शन में बनने वाली एक भी फिल्म नहीं चली, सिर्फ tere Naam को छोड़कर। वैसे इस फिल्म को सतीश कौशिक के अलावा कोई भी डायरेक्टर डायरेक्ट करता तो ये फिल्म चलनी ही थी, क्योंकि इस फिल्म की मेन यूएसपी इसकी कहानी थी। इसकी कहानी इतनी स्ट्रांग थी कि इसमें डायरेक्टर कोई भी रहता ये फिल्म हिट होने से कोई नहीं टाल सकता था। सिर्फ मैं इसके कास्टिंग डायरेक्टर की तारीफ करना चाहूंगा जिन्होंने इस फिल्म के लिए बहुत ही बेहतरीन एक्टर्स को कास्ट किया था। फिर वो Salman Khan के दोस्त के लिए सरफराज खान हो या Ravi Kishan. Ravi Kishan इतने सालों से बॉलीवुड में काम कर रहे पर आज तक उन्हें एक ढंग की फिल्म नहीं मिली। उनका भी अभी तक का बेस्ट परफॉर्मेंस tere Naam का ही है। तो इस फिल्म में एक न्यू एक्टर्स को लॉन्च किया गया था bhumika Chawla को निर्जरा के रोल के लिए। उन्होंने भी इस फिल्म में काफी बेहतरीन एक्टिंग करके दिखाई थी एक सीधी सादी लड़की के कैरेक्टर में। bhumika Chawla की लॉन्चिंग बॉलीवुड में काफी जबरदस्त और एक बहुत बड़ी फिल्म से हुई थी, पर उन्हें इस फिल्म का बिल्कुल भी फायदा नहीं हुआ क्योंकि इसके बाद उनकी एक भी फिल्म नहीं चली।
इस film में निर्जरा के रोल के लिए bhumika Chawla भी first choice नहीं थी। इसके लिए पहले अमीषा पटेल को अप्रोच किया गया था, पर उन्होंने भी इस film को किसी कारणवश करने से मना कर दिया था। इस film का जो स्क्रीन प्ले था वो स्क्रीन प्ले काफी बेहतरीन लिखा गया था। ये film आपको एक भी ऐसी जगह नहीं है जहाँ पे बोर कर देंगी। Salman Khan के लिए भी ये रोल काफी चैलेंजिंग था, क्योंकि Salman Khan ने इसके पहले ऐसे रोल नहीं किए थे। Salman Khan भी इसके पहले रोमांटिक कॉमेडी रोल ही किया करते थे और उस समय ज्यादा डिमांड भी नहीं होती थी किसी चीज की। और तब पहले ऐसा कुछ तो था नहीं कि पहले हम रिव्यू देखेंगे, फिर तीन चार दिन वेट करेंगे कि film कैसी चल रही है, उसके बाद डिसाइड करेंगे देखना है या नहीं। पहले तो बस ट्रेलर आया, पसंद आया और लोग देखने चले जाते थे। अभी की ऑडियंस तो काफी मेच्योर हो चुकी है, उन्हें बुद्धू बना पाना काफी मुश्किल भी हो गया है। अभी लोग फिल्मों को इतना नाप तोल के देखते हैं कि पता नहीं क्या ढूंढते हैं उसमें। अभी हर जॉनर की फिल्में बन रही है और हर जॉनर की फिल्मों को देखने वाले ऑडियंस भी अलग हो चुके हैं। अभी तो बच्चों के लिए अलग फिल्में, टीनेजर्स के लिए अलग फिल्में, एडल्ट्स के लिए अलग फिल्में और सीनियर सिटीजन्स के लिए भी कभी कभी अच्छी फिल्में बन जाती हैं। पहले फिल्में आती थी हम साथ साथ है, हम आपके हैं कौन, दिल वाला दुल्हनिया ले जाएंगे, पूरी फैमिली एक साथ जाती थी और एक साथ देख कर आती थी। और इस film के हिट होने के पीछे और एक हाथ था हिमेश रेशमिया का। हिमेश रेशमिया ने इस film में इतना बेहतरीन म्यूजिक दिया था, उस समय ये गाने इतने ज्यादा हिट हो गए थे कि हर जगह आपको बस यही गाने सुनाई देते थे। ये गाने तब भी हिट थे, आज भी हिट है और आने वाले सालों तक ये गाने चलते रहेंगे। ये वो गाने नहीं है जो आज आए और कल भूल गए, आज भी ये गाने कहीं ना कहीं आप जरूर सुनने मिलेंगे। tere Naam को उस समय 24 अवार्डों के लिए नवाजा गया था, जिनमें 7 अवार्ड उन्हें मिले। tere Naam उस समय केवल 10 करोड़ में बनके तैयार हो गई थी और इसका बॉक्स ऑफिस कलेक्शन 35 से 40 करोड़ के बीच रहा था। तो tere Naam film 2003 में 15 अगस्त को रिलीज हुई थी और 15 अगस्त को रिलीज होने वाली film अच्छा खासा कलेक्शन आज भी कर लेती है, क्योंकि 15 अगस्त को कई लोग घूमने जाते हैं, कुछ ना कुछ जरूर करते हैं और जिन्हें कुछ नहीं करना होता वो film जरूर देख लेते हैं। तो thank you guys for watching. आपको ये video कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और आप इसी तरीके का video और किसी film पे देखना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तो thank you guys for watching, please like share and subscribe. Over and out.